हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे हैं। स्वागत है आप लोगों को मेरा चैनल bagicha khwahishon ka में। ये देख रहे हैं आप, ये पुई साग का गाछ है, पुई साग जिसको बोलते हैं बंगाली में, पुई साग, Malabarspinach बोलते हैं इसको। पहले मैंने इसको शॉर्ट वीडियो में डाला था, देखिए कितने अच्छी तरह से हुआ था ये। अभी भी हुआ है, है अभी भी गाछ। तीन फीट जैसा हाइट था इसका पहले, अभी ये बहुत लंबा हो चुका है। देखिए कितना बड़ा हो चुका है, कितना बड़े बड़े इसके पत्ते हुए हैं, बहुत सुंदर दिख रहे हैं हरे हरे। इसका सब्जी खाई जाती है साग जैसे, कुछ कुछ सब्जी में मिला के, कद्दू में। यहाँ से मैं काट दूंगी इसको, काट के छोटा कर लूँगी इसको मैं, ताकि नीचे से ब्रांच निकल सके। निकल के छोटे में छोटा हर पत्ता का बगल से ब्रांच निकलेगा तो ये गाछ छोटा रहेगा, ऐसा लगता है जैसा नहीं बनेगा, इसीलिए मैं इसको काट दूंगी ऊपर से। इसको सब्जी में खा सकते हैं, बहुत पौष्टिक होता है इसका सब्जी। कद्दू आलू ये सब डाल के मिला के सब्जी बनती है। घर में भी अच्छे से ग्रो हो जाता है, मिट्टी में बहुत बढ़िया होता है, लेकिन मैं गमले में लगाई हूँ। Bye friends, subscribe my channel.